हो सकता है आपने कभी इनका नाम सुना हो, लेकिन इनके बनाए प्रोडक्ट पर आपकी उंगलियाँ रोज चलती है। येंग किन मन दुनिया के शीर्ष स्मार्टफोन कंपनियों जैसे एप्पल, सैमसंग, सोनी और हुवाई कंपनियों के लिए टच स्क्रीन ग्लास बनाते हैं। येंग ने तीन दशक पहले 1986 में मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस शुरू किया था, तब वे घड़ियों के लिए कवर सप्लाई किया करते थे। फिर मोटोरोला की कंपनी की ओर से उन्हें स्मार्टफोन कवर ग्लास बनाने का पहला ऑर्डर मिला। ये 10 लाख स्क्रीन का ऑर्डर था। यह ऑर्डर उनके लिए इतना बड़ा था कि उनकी कुल बिजनेस सेल के आधे के बराबर था। वे कहते हैं कि अगर इस एक ऑर्डर के बाद अगर दूसरा नया ऑर्डर नहीं मिलता तो सारी मशीनरी अनुपयोगी हो जाती और मैं कर्ज हो सकता था। इस आर्डर ने मुझे दुविधा में डाल दिया। मैं दोराहे पर था, लेकिन मैंने चुनौती को स्वीकार किया। नतीजा ये हुआ कि पहले 10 लाख ग्लास का आर्डर पूरा होने के बाद मुझे लगातार आर्डर मिलते रहे। सिर्फ मोटोरोला के लिए ही 10 करोड़ से भी ज्यादा ग्लास बनाए। इसके बाद से अधिकांश बड़ी कंपनियों के आर्डर इन्हें ही मिलते रहे। 2007 में जब पहला एप्पल का आईफोन आया तो उसके टच स्क्रीन का आर्डर भी येंग की कंपनी को ही मिला और यह सिलसिला आज भी जारी है। आज वे स्मार्टफोन के कवर ग्लास बनाने वाली सबसे बड़ी कंपनी के मालिक हैं। स्मार्टफोन ग्लास बनाने के इस बाजार में उनकी पकड़ इतनी मजबूत है कि किसी और का इसमें प्रवेश करना बहुत मुश्किल है। इस बारे में येंग ने इकोनॉमिक जर्नल को दिए एक साक्षात्कार में कहा था कि वे इनोवेशन में भरोसा रखते हैं। वे चाहते हैं कि उनके ग्लास कवर फिंगरप्रिंट प्रूफ हो और स्क्रैच रेजिस्टेंट हो। वे कहते हैं कि टच स्क्रीन पर हमेशा फिंगरप्रिंट रह जाते हैं। हमने एक ऐसी टेक्नोलॉजी बनाई है जो टच स्क्रीन को फिंगरप्रिंट प्रूफ बनाती है, स्क्रीन पर स्क्रैच नहीं आए, इसीलिए हमने सफायर ग्लास डेवलप किया है। कंपनी अपनी सेल्स का पाँच परसेंट रिसर्च और डेवलपमेंट पर खर्च करती है। येंग की कंपनी के कारखाने साउथ चीन के शेनझेन और हुजिहो में स्थित है। उनकी कंपनी में एक लाख दस हजार से ज्यादा कर्मचारी हैं। येंग मानते हैं कि कर्मचारियों के इमोशन का ध्यान रखना सबसे ज़्यादा ज़रूरी और चुनौती भरा काम होता है। कर्मचारियों और मैनेजर को काम के सिलसिले में लंबे समय तक घर से दूर रहना पड़ता है। किसी भी बिजनेस की सफलता के लिए इन कर्मचारियों की फिजिकल और इमोशन ज़रूरतों को समझना ज़रूरी होता है।
अगर सब कुछ आसानी से होने लगे तो आप कुछ नहीं सीख सकते, चूँकि जीवन परेशानियों और उलझनों से भरा होता है, इसके समाधान के लिए आपको कड़ा संघर्ष करना होता है। येंग मानते हैं कि सफलता हार्ड वर्क से आती है, इंसान को लचीला होना चाहिए और मुश्किलों से सबक लेना चाहिए। दोस्तों, अगर ये जानकारी आपको पसंद आई है तो चैनल को शेयर, लाइक करें और अच्छी और बेहतरीन वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।